प्रेंट्स टूडें वी आइग दम से क्यों यूं खुश हो जाता हूं यह पहले बता चुका हूं कि यह बहुत इंपॉर्टेंट है तो फिनॉल्स के वल जो है एक कंपाउंड दा नाम नहीं है देखा जाये तो फिनॉल्स हम उन सभी कंपाउंड को कहते हैं जहां पर बेंजीन में वेच गुरूप है तो दोस्तों इसके सिलेवस के साब से सबसे पहले हमें इंट्रोडक्शन पढ़ेंगे और कुछ नॉमन प्लेचर पॉमन और वह था हैं तो दोस्तों पहली हेडिंग में जो है वह इंट्रोडक्शन डाल देता हूं ठीक है कि फिनॉ पूचांग इकलौती कौण सी इनॉल फोड़ा जो की इस्टेबल है। अगरवाइस तो इनॉल फोड़ा लेस टीटोफोड याथ स्टेबल होती है यहां पर देखते हैं कि यह इतना क्या है तो सबसे बहले दोस्तों स्ट्रक्शर बनाते हैं ठीक है यह इस तरीक उसे मैंने बेंजीन रिंग बनाई ठीक है अच्छा हर इसका बेंजीन का फॉर्मुला C6-H6 है ठीक है लेकिन एक हाइडरोजन की जगर मैं यहां पर OH ग्रूप लगा देता हूं दोस्तों तो यह जो कंपाउंट्स है जिसको की हम पिनौल कहते हैं और उसको हम अगर बेंजीन का डेरिवेटिव मानते होई रहाएठ हीरोजन होती तो बेंजीन तो यह फिनौल क्यों कहते लिएटाई जो आज़ का में लिएटा फिनौल और फिनॉल अब लेटाट सी की इसको फिनॉल क्यों कहते हैं तो दोस्तों यह फिनाई ग्रूप है C6H5 को अगर इसका फॉर्मुला लिखें तो C6H5OH यह इसका फॉर्मुला हो जाएगा 6 कार्बन है 5 हाइड्रोजन हो गई और 1 OH हो गया तो C6H5 को फिनाई कहते हैं और OH को ओल कहते हैं इसलिए फिनॉल लेकिन अभी इन कहां से आया इन प्लस ओल इनॉल आ रहा है एक वर्ड आ रहा है अगर इसको बार बार लोगे फिनॉल इनॉल फिनॉल इन और ओल तो देशना दोस्तों एक गौर फरमाना हाना यह बड़ी ही शांदार है यदी एक ही कारवन पर मैं यहां पर यलो इन और और ओंश ठीक है और यह जो इन है डवल बॉंड सी के इसको मैं इन जैसे बैसे तो यह बेंगीन का पार्ट है लेकिन एक कारवन के रेफरेंस में देखे तो इस तरही किसे इन और ओल पर इसके लिए यह इनल तो फैनिल ग्रूप पर इन और और फिनल हो गया और यह हम कहते है इस इस मोर स्टे बिटी ज्यादा है लेकिन अगर दोस्तों ठीक है अगर हम इसकी दूसरी रूप देखें जिसकों की जनरल ही यह तो कम इस तरिके से लेख सकते हैं ठीक है बहुत कम ही फॉर्म इसकी बहुत वेरी लेस्ट थीकि आप देखो एक्टली कीटो फॉर्म कॉंड सी होती है तो मैं मैं इसकी कीटो फॉंग बना रहा हूं और आप खुद ही समझ जाओ गया ना मुझे बोलने की जड़त नहीं पड़ेगी है ना कि सर यह क्लेस स्टेबल क्यूं है मैं इस डबल बॉंड को ऑक्सिजन के पास बेज देता हूं पुराने डबल बॉंड यह है ठीक है तो यह जो है एक एक्स्ट्र हैड़ोन वी बागी सब पर हीडायगी से तो यह के टीक है मैं इसको ँप हुदक हम हुद एक गुला कर देता हूं सिओ गृँट फाइब क्या होगी दोस्तों लेस इस्टेबल जो आप पराइस लेसुटेबल तो अब समझ में आ गया होगा गया लाइस टेवल इसलिए नहीं है इसके अंदर राइजुनेंस और आपको पता है कि जहां रेजुनेंस होता है वहां इस्टेबली बढ़ जाती है बच्चे-बच्चे को सब पूरा कतम हो गया इसलिए बहुत कम स्टेबल है इसलिए दोस्तों यह फिनॉल की यह फॉर्म है इनल फॉर्म यह जादा इस्टेबल है तो दोस्तों यह उपरेशन करना जरूरी था क्योंकि क्या है कि अधिक तर हम लोग नंबरों के पीछे पढ़े रहते हैं फटापट ठीक है रच डालो ठीक है पूरी रात पढ़े अगले दिने एक्जाम में फिर पुछ भी आगया फिर हमारे को तर उड़ जाते हैं इसलिए समझना जरूरी है कि इसको हम फिनॉल क्यों कह रहे हैं इस इस दा फिनाई इन और ओल सबको मिला के बोलोगा तो फिनॉल इस दा इ आपके घरों में जो आप वाइपिंग के लिए पोचा लगाने के लिए काई बोटल आती है यहां बनाई जाती है उनसे घरों में बात करते हैं ठीक है तो यहां देखते हैं स्टॉक्चर स्टॉक्चर से से फिनौल इटसेल वही गया पहले लगता है तो यह जो है और तो नाइट्रो फिनोल और यह आपने पड़ा होगा यह आपने पड़ा है इंटर इंट्र मॉलीकुल है यह मतलब नहीं गई अगर इंटर मॉलिकूल है इंट्रा मॉलीकूल यह फिला नाइट्रो फिन है और्पेनल वह जिसको कि हम पैरा नाइट्रो फिनोल करते हैं OH ठीक, यह NO2 यह परा-Nitrophenol होगा, इसके दो molecules के बीच में अलग-लग बनेगा तो इसमें पाए जाता है इंटर, दो molecules के बीच वाला ही वह इंटर- ziet यह हो गया, फिर उसके बाद में chloro-dercrates भी हो जाता है, OH ठीक, यहाँ klorine लगाता है तो यह पोजिशन को पता ही यह पोजिशन जो है वह ऑर्थो कहलाती है यह पोजिशन दोस्तों म Kelly आती है यह यह准पस मेटा कहलाती है यह तो पता होना चलिए पोजिशन चीज्ब है इसके अलावा इसके और बनाता जाता हूं अच्छा कुछ जो है जो डाइ हाइडरिक मतलब जिसको कहते हैं डाइ सब्सक्राइट कंपाउंट वह बड़े इंपॉर्टेंट है जैसे में पहले मेरा इस वीडियो आप देखना अरोमेटिक कंपाउंट श्रीक है उसमें सारी स्ट्रेक्टर बना रहे हैं लेकिन चुकि फिनॉल है तो मैं इसके कुछ पोश्चेंट बले आपको बाफस बनेंगे इस तरीके से ओएच और ओएच होता है दोस्तों वैसे तो इसको वन्टू डाइड्रोक्सी बेंगीन कहते हैं लेकिन इसके लगव दोस्तों इसको और तो कहते हैं जिसका दूसरा न लेगा यह तो बन्ति डाइड्रोक्सी बेंगीन जिसको कि हम रिसॉर्स इनॉल कहते हैं यहां आपको कंफिजन हो सकता है दोस्तों क्योंकि यह पॉपुलर नाम है रिसॉर्स नौल का यह लेगन आपको पता होना चीए कि यह जो मेटाड़ाइड्रोक्सी बेंगीन है अच् थोड़ा इसे दोस्तों यह प्रक्राइड को एलुप इस तरीके ज्सकते सकते था है इसको जो है हो जाएगा आफ के नाम लिख सकते हैं और दोस्तों अब्रोक्स बडरिशन बड़री इयुटति है और इस और है अब धिसी को अधली बूर्र बाताने वाला हूं दोस्तों जिसको मैंने पहरा केटापॉल कहा था दोस्तों इसमें थोड़ासा करेक्शन है इसको आपके क्विनॉल कहते हैं ठीक है यह आपके जो कमपाउंट्स है ठीक है इसको 1-4-di-hydrotoxybenzen तो ही मैं आपके लिखता हूं 1-4-di-hydrotoxybenzen यह dual को एक आप Tae again आपकेश की दूसरे कंपाउंट में सुछ एनियो पफ़्स है सुछी हुआ और इस तरीके से हैं अब इसकी दूस् Confound को Märs ङूरी सब्सक्राइब इस तरीके से से बना पर यह यहां पर तरीके इसे रेगुलर जो है O8, O8 और O8 इस तरीके से यह तीन हाइट्रोक्सी ग्रूप एक साथ होते हैं तो इनको हम दोस्तों जो है वो पाइरोगेलोल कहते हैं जिसको कि हम 1,35 ट्राइट्रोक्सी बेनजीन भी कह सकते हैं और यदि इसी की जगह जो तो यह बन थ्री फाइब पोजिशन पर इस तरीके से होता तो इसको फ्लोरोग्लूसिनल कहते हैं इस तरीके से वान थ्री और फाइब ओएच ओएच और ओएच ठीक है इसको हम दोस्तों फ्लोरो फ्लोरो गुलूसीनॉल भी कह सकते हैं दोस्तों इसका नाम है फ्लोरो गुलूसीनॉल फ्लोरो गुलूसीनॉल चीक है अचा इसके अलावा दोस्तों कुछ और पंपाउंट्स है यह तो इतना काम नहीं आते हैं लेकिन जो दूसरे काम आते हैं वो उन पर हम चलते हैं इस तरीके से यह अगर यहां ओएच और यहां सी डबल ओएच ग्रूप होता है ठीक है तो इस इस तरीके से बेसिकली यह और तो आइड्रोक्सी बैंकोई कैसिड हो गया जिसको कि हम सैलिसली कैसिड कहते हैं यह इंपोर्टेंट का दोस्तों इससे एस्प्रिंट बनाई जाती है यह सैलिसली कैसिड और यदि इसी में फिनॉल वाले में अगर इसी डबल ओएच की जगर अगर फिनॉल में और तो पोईशन पर एल्डी हाइड जोड़ देता हूं तो दोस्तों इसको सैलिसली हाइड कहते हैं इसको सैलिसली हाइड कहते हैं ठीक है इसी तरीके से बड़े अच्छे अच्छे नेम है अच्छा एक और है इसी का फिनॉल का डेरिवेटिव जिसको की आप 4th semester में पढ़ोगे मैं यहां पर लिख देता हूँ OH NO2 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 ठीक है इसको वैसे तो नाम हो जाएगा इसका यहां पर मैं लिख देता हूँ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 6 ठीक है इसका नाम हो जाएगा आपके 2, 2, 2, 3, 4, 2, 4, 6 ट्राइनाेट्रोफिनोल यह कई वार एक्जाम में आ चुका है दोस्कों ठीक है, फ्रेंड्स यह कई वार एक्जाम में आ चुका है मैं दूसरे कलर से इसको बॉक्स जresobles करते इन डेता हôm, यह वाला कई वार आ आ चुका है पाइस चुके हैं कि पिक्रिक एसी क्या होता है इस तरह से आपको ध्यार रखना है तो दोस्तों इस तरह के से फिनॉल का जो है वह इंट्रोडक्शन पूरा होता है और इसके नॉमन कलेचा पूरे होते हैं अब हम इसके सिंथेसिस पर चलेंगे तो नेक्स्ट फ्रेंड्स फिनॉल की सिंथेसिस पर चलते हैं सिंथेसिस ऑफिनॉल में यह लिग देता हूं सिंथेसिस ऑफिनॉल तो फ्रेंड्स पहले हम यह आज चूकी है फ्रॉंग तूमी कि अजर आपको पता है कि क्यो क्या है तो आपको आइडिया लग जाए कि किस तरीके से होगी और यह इंडल्स प्रॉस्स में यह लिग देता हूं यह इन्ड़स्ट्रियल प्रॉस से लिए से नमें और है ड्रीक इसको कहते हैं आपके इस group को Idisopropyl और यहां दोस्तों मैं Benzin बनानेगॉज ऑना हूँ ठीक है तो यहां गोदी के आइस बरो स्कारोफिल Benzin है यही हां लिख देता हूँ जिसको कि हम Iisopropyl Benzin भी कहते हैं ठीक है और फिर यहां पर ठीक है यह टू स्टर प्रसेस है पहले इसका हम ऑक्सिडेशन करेंगे ठीक है इस तरीके से आई टेंप्रेचर पर तो यह आपके बन जाएगा दोस्तों सी एस टीक है ओटू कर देते हैं ओटू की प्रजैंस में ठीक है तो इस टीक है और इसका नाम हो जाएगा क्यूमीन पर उक्साइड यह हाइड्रोजन पी जुड़ी है है क्यूमीन पर उक्साइड ठीक है और उसके बाद में फ्रेंड्स फिर इसका जो है हम प्रोटोनेशन करेंगे डियाइड्रोजन करेंगे ठीक है यह प्लस की प्रजैंस में ठीक है तो इस तरीके से सी एस्ट्री सी ओसी एस्ट्री निकल जाएगा और यह बड़ी ही पॉपुलर रियक्शन है ठीक है यह हो गया आपके ओएच और सी एस्ट्री सी ओसी एस्ट्री यह निकल जाएगा आपके तो बड़ी ही अच्छी रियक्शन्स है यह जिसमें हम क्यूमीन को पहले ऑक्सिडाइज करते हैं हाई टेंप्रेचर प्रेशर पे ओटू तो जो ऑक्सिजन है वो साइकार और हैड्रों के बीच में जोड़ती है सब्सक्राइब क्यूमीन हाइड्रो पर ऑक्साइड बनता है और फिर दोस्तों एच प्लस की प्रजैंस में थोड़ा साइडिया देदू वैसे इसकी मैकेनिज बगरा आपकी सिंथेसिस में मैकेनिज में ही है इसकी रियक्शन जबंपढ़ेंगे फिन और की कैमीकल और उसकेस में फिर यह जो एच और ओएच से वापस जो एच निकला दोस्तों वह वापस है जोड़ेगा इस तरीके से मेकेनिज है अभी आप हैर क्लास में आवगे तो आप पढ़ो गई अभी हम केवल रियक्शन पढ़ा रहे हैं बड़ी ही इंपॉर्टेंट रियक्शन ह यह लगे हाथ कर दो ठीक अपने पास जगें बची हुई है तो इस तरीके से मैं दूसरी रियक्शन से कर दो ठीक है यह मैं लिख देता हूं आपके फ्रॉंग क्लोरो बेंजीन यह दोस्ता आपने 12 लास में पढ़ा होगा फ्रॉंग क्लोरो बेंजीन जिसको कि हम रशिक प में प्रेशर और हाई प्रेशर इस पर जब हम गरम करते हैं दोस्तों ठीक है तो इस तरीके से यह निकलता है और इसमें जूड़ जाता है तो इसमें इल्ड कम है यह मतलब इसकी बद बनता है क्योंकि बेसिकली यह नूट्रीट सब्सिटुशन रियक्शन टैप की होगा और हमें पता है कि यह एरो मेटिक कंपाउंट्स में नूट्रीट बड़ा मुश्किल काम होता है इसलिए क्या है कि इसमें खूब उत्च सिंतेसिस हो गई तो बच्ची वी सिंतेसिस और फिर रियक्शन से पढ़ेंगे ओके फ्रेंड्स थैंक्यू